Hey everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं मैंगो सीजन की special two in one recipe, यानी कि एक mango से दो रेसिपी। तो यहाँ पे सबसे पहले एक पका हुआ mango लेंगे और इस तरीके से कट लगा लेंगे। तो कट लगाकर स्पून की सहायता से सारे पल्प को किसी बर्तन में निकाल लेनी है। तो आज की हमारी रेसिपी बहुत ही मज़ेदार, बिल्कुल यूनिक स्टाइल में बनने वाला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सारे पल्प को निकाल लिया है। इसे हम मिक्सी के जार में ऐड कर देंगे, ढक्कन को लगाएँगे और पेस्ट यानी कि प्यूरी के रूप में तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने प्यूरी तैयार कर लिया है, इसे किसी बर्तन या फिर बाउल में ट्रांसफ़र कर लूँगी। तो अब मैं यहाँ पे ली हूँ एक कप जितना गेहूँ का आटा और आधा कप जितना मैदा यानी कि वाइट फ्लोर, तीन से चार टेबल स्पून चीनी और एक कप ली हूँ यहाँ पे पानी। पहले थोड़ी सी पानी को ऐड करके विस्क या फिर हाथों की सहायता से लंग्स को तोड़ लेनी है इस तरीके से। उसके बाद थोड़ी थोड़ी और पानी ऐड करके बिल्कुल मीडियम फॉर का बैटर तैयार करनी है। हमें ना ही ज़्यादा गाढ़ा और ना ही ज़्यादा पतला बैटर रखना है, बिल्कुल मीडियम फॉर्म में रखनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बैटर की कंसिस्टेंसी बिल्कुल इस तरीके की होनी चाहिए। अब पानी जो है हमारा एक कप में आधा कप बच गया है। अब हम इसे ढक करके रेस्ट पे 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि ये और फूल कर स्मूथ हो जाए। तो ये देखिए 10 मिनट हो चुका है। तब हमारा यहाँ पे तेल जो है अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम बैटर को लेंगे इस तरीके से करछी में और एक एक करके इस तरीके से ऐड कर देंगे। एक साइड थोड़ी सी सिक जाएगा तो दूसरी साइड उलट पुलट कर हल्का सा गोल्डन कलर आने तक इसे तल कर निकाल लेनी है। ध्यान रहे फ्लेम जो है हमें लो रखनी है, हाई या फिर मीडियम नहीं रखनी है। इसी तरीके से दूसरे बैटर को मैं ऐड कर रही हूँ और हल्का सा गोल्डन कलर आने तक इसे भी हम उलट पुलट कर निकाल लूँगी। तो ये हमारी पहली रेसिपी जो है बनकर रेडी हो गई है। तो ये देखिए बिल्कुल यूनिक स्टाइल का रेसिपी बना है। अब हमारे पास थोड़ी सी और बैटर बच चुका है, हम आपको जीरो ऑयल यानी कि दूसरी रेसिपी बनाकर दिखाते हैं। तो सबसे पहले एक पैन लेंगे या फिर तावा लेंगे, इसे अच्छे से पहले गर्म कर लेनी है। उसके बाद बैटर को इस तरीके से ऐड करना है और करछी की सहायता से लगातार राउंड राउंड घुमाते हुए फैला लेनी। जब ये एक साइड थोड़ी सिक जाएगा तो दूसरी साइड हम इसे पलट देंगे। फ्लेम को मीडियम और लो रखनी है और लगातार उलट पुलट कर हल्का सा गोल्डन कलर आने तक इसे हमें सिक लेनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने जीरो ऑयल का इस्तेमाल किया, यानी कि कोई सा भी ऑयल इस्तेमाल नहीं किया। अगर आप जीरो ऑयल पसंद करते हैं तो आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं और आपको थोड़ी सी ऑयल पसंद हो तो आप पहले वाली रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। तो इसे भी हम किसी बर्तन में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे हमारी टू इन वन रेसिपी जो है बनकर रेडी है। तब मैं आपको दोनों को दिखा दे रही हूँ। दोनों बहुत ही यूनिक, बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सी रेसिपी बनकर तैयार हुई है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब।